आप सभी को मेरा प्यार भरा रमस्कार प्रेंसी मनी प्लांट्स है और मनी प्लांट्स तो वैसे हर घर भी सेव मतलब गार्णिंग में सजाए जाते हैं बहुत ही खूचूरत भी लगता है ये और एक तरह से ये प्लांट्स जो है बास्तो के लिए भी सुभ माना जाता है तो इसकी जो पत्या हैं फ्रेंस देख रहे हैं काफी बड़ी-बड़ी पत्या हैं हलाकी ये तो जमीन में लगे हुए हैं और एक दिवार की सहारे हैं लेकिन हम इसे अगर घर के अंदर लगा रहे हैं तो इस पॉट में भी हम लगा करेके इसकी पत्यों को जो साइज होती है बड़े बड़े ले सकते हैं बस उसके लिए हमें एक जो सहारा देना होता है हम दिवाल में तो सहारा नहीं दे सकते हैं अंदर तो इसके लिए एक मॉस स्टिक होती है Moss Stick जो के एक नमी, एक ऐसा Stick जो नमी बनाये रखता है और ये जो plants की जो टैनी देख रहे हैं, area roots है ये तो ये area roots Moss Stick में लगे रहते हैं नमी को बराबर बनाये रखते हैं जिससे की पत्यों में अच्छी खासी signing भी होती है और पत्यों का साइज भी काफी बड़ा होता है तो आज मैं मौस स्टिक के बारे में ही बनाने की बना के दिखाऊंगी और ये बहुत ही कम रेट में आपको इजली बिल्कुल इजली घर में ही तयार हो जाएगा उसके लिए आपको बाहर से खरीदने की कोई जरुरत नहीं है और उस तरह से आप लगा करके और अपने घर के अंदर ही मनी प्लांट्स के पत्यों को बड़े-बड़े साइज में ले सकते हैं तो इसके लिए फ्रेंट्स ये कलेंडर है मेरा पुराना कलेंडर है जो कि जिसके ये पाइप है जो पीछे नीचे डंडी लगी रहती है उप प्लू कि अर्प्री में चाहे तो आप उसे पांसु के दे करके वो छिलके ले सकते हैं और इस इस डंडे में जो है पिल्कुल चारु तरफ इसको छिंद करके और चारु तरफ लपेट करके एक टायट्ली रस्सी से बांध दीजिए और थोड़ा सा इसको जो है नीचे से छ छोड़ दीजिए वहां से उसके ऊपर छिलकों को लगा करके चारों तरब से लपेट करके लगाए और मैं यह ज्यादा तर प्लास्टिक की ही डंटे यूज करती हूं क्यूंकि यह पानी के अंदर कंटिन्यू रहता है और हम जब बराबर पानी देते रहते हैं तो कब कभी ऐ इसा होता है कि अगर हम लकडियों को डंटे यूज करते हैं तो एक टाइम के बाद वह सड़ जाते हैं और वहां से फिर वह तूड़ जाएंगे तो इससे क्या होगा कि उसके ऊपर जो आपने मनी प्लांट की लता है जो चड़ाई रहती है वह मतलब डैमेज हो जाएगा त जो है इसको चारो तरब से लपेटने के लिए मैंने ये बोरा जो होता है जूट होता है जूट का कपड़ा होता है ये भी आपको मार्केट में बहुत अराम से 25-30 रुपे की मैंने लिये है आधा मीटर वह आपको मिल जाएगा तो इसको मैं इसके किनारे सबसे पहले रख दूँगी और ये थोड़ा सा जो है मैंने कम से कम आठ इंच 7-8 इंच जगा छोड़ दी है जो कि मिट्टी के अंदर उतना चला जाएगा हलाकि इस कप्ड़े की लंबाई थोड़ी ज्यादा है तो मैं इसको यहां से थोड़ा कट करके हटा भी दूँगी और थोड़ा सा ओपर का चौड़ दूँगी जो की बाद में नीचे के रहां लपेट करने लपेट Dalam Method थो बिब दूब और इसको मैं एक दो लपेटने के बाद एक वार एक फोल्ड मैंने इस तरह से लपेट है फिर दूसरा फोल्ड लपेट है दूसरा फोल्ड लपेटने के बाद मैं फि मुठी छोटी बिल्कुल टुकुडे कर दीजिए इसमें दो मुठी कम से कम बिछा दीजिए जिससे की थोड़ा सा स्टिक की मोटाई थिकनिस बढ़ेगी और यह काफी जब आप पानी देंगे आप पानियों का छिड़काओ करेंगे मौस स्टिक पे तो उसकी नमी काफी होल् जिससे की जो मनी प्लांट की जो एरियल रूट होते हैं वो इसमें जाकर की जब चिपक जाता है जब लगा रहता इससे तो काफी अच्छी खासी मातरा में वो नमी लेता रहता है जिससे की प्लांट्स को नमी की वज़र से उसकी पत्या जो होते हैं वो अपनी साइज को भ तो उस्का भी लिप्रविलाइजर दे रहे हैं इस स्टिक पर भी उसका छिड़काओ करें जिसने की काफी देर तक इसमे जो हमने नारियल की छिलके और कोको पीट लगा हुए हैं वो नमी होल्ड किये रहे हैं और पत्यों को निट्रेशन पत्यों के एरियल रूट्स के द्वारा ही देता रहे हैं और इसे मैं फिर सिलाई भी कर दूंगी स्वीधागे से अच्छरी आम मैं इसे बात में रस्यों से भी बांधूंगी लेकिन थोड़ा सा सपोर्ट देने के दिए जब मैं रस्यों से बांधू तो मुझे सपोर्ट मिल सके तो इससे पहले मैं इसमें अच्छे से थोड़ा कैटली सिलाई भी कर दूंगी और फ्रेंड फिर इसको सिलने के बात जो है मैं इसमें जिस नारियल की छि करें तक यह हमारे पास प्लांट्श में लगा रहा है टिका रहा है फ्रेंच तो इसको मैं फिर रस्यों के सहारे नीचे से ही ऊपर तक बी once ठोड़ तक दोनों तरफ से लपेट करके चार रों तरप बान्ध देना है बिल्कूल टैटली बांध देना है दहिए इस तरह सिरे तो फिर यह हमारा एक अच्छा सा मॉस स्टिक जो है बहुत कम रेट में तैयार हो गया है और फिर यह मनी प्लांट्स रहें इसको चारो तरफ से लपेट-लपेट करके इसी में थोड़ी-थोड़ी दूर पर रस्यों के सहारे ही अब उससे में रस्या कोई भी ले ले रस्यों के सहारे इसको बांध दे और पानी का शिरकाओ जब भी पानी दे तो इस पर भी पानी का स्प्रे करते रहें जो पत्यों की नमी बनी रहें और पत्यों की साइज भी आपको अच्छे घासी मिलेगी फ्रेंट्स तो हम इसके बार यहांक्सु एप्पी गार्णिंग